सफल बने समर्थ बने पावन बने जिवन मीठी मुरली सुनके पाए सुख सखन आज का चिंतन आज का चिंतन ओम शांती गड माणी प्यार का सागर शिवावा बड़े सनहे से आज हम बच्चों को कह रहे हैं अब बाब समान दहिया भीमानी बनो बाब की यही चाना है कि बच्चे मेरे समान बन मेरे साथ घर में चले साथ में बाबा पूछ रहे हैं तुम बच्चे किस वाद का वंडर देखते बाब की शुक्रिया गाते हो हैं अपने बच्चों को राज्युक सिखलाएं लाइक बना रहे हैं तुम बच्चे अंदर ही अंदर ऐसे मीठे बावा की शुक्रिया गाते हो बावा कहते ही यह शुक्रिया शब्द भी भक्ति मार का है बच्चों का अधिकार होता है इसमें शुक्रिया की क्या बात ड्रामा अनुसर बाप को बरसा देना ही है साथ में बावा बहुत प्यारा सा गीत याद किये है जिसका साथ ही है भगवान उसको क्या रोकेगा आंधी तुफान जिसका साथ ही है भगवान उसको क्या रोकेगा आंधी तुफान ये गीत है बच्चों के लिए जिसका साथी सर्विश शक्तिवान परमपिता परमात्मा है उनको माय की आंधी वा तूफान क्या कर सकता है वो आंधी नहीं माय की तूफान आत्मा की जोती को बूझा देते हैं अब जगाने वाला साथ ही मिला है तो माया क्या कर सकती है नामी रखा जाता है महाविर माया रावन पर विज़ेई पाने वाले कैसे विज़ेई पानी है सो तो बच्चे सामने बैठे हैं बाप दादा बैठे हैं दादे और बाप को पिता और पिता मह कहते हैं तो हो गए बाप दादा बच्चे जानते हैं कि रूहानी बाप हमारे सामने वेठे हैं रूहानी बाप रूहों से बात करेंगे आत्मा ही अरिगन्स द्वारा सुनती है बोलती है, खर्म करती है तुम बच्चों को देहे अभिमानी होने का आदत पड़ गई है आधा कलब देहे अभिमान में रहते हो एक शरी छोड़ दुसरा सरी लिया शरीर पर नाम पड़ता है कोई कहेंगे मैं परमानंद हूँ कोई का नाम क्या कोई का क्या बाबा केते हैं मैं सदेब देहे अभिमानी हूँ मुझे कभी देहे नहीं मिलती तो मुझे कभी देहे अभिमान नहीं हो सकता ये देहे तो इस दादा की है मैं सदेब देहे अभिमानी हूँ तुम बच्चों को भी बाप समान बनाने चाहता हूँ क्योंकि अब तुमको मेरे पास आना है देह अभिमान छोड़ना है टाइम लगता है बहुत समय से देह अभिमान में रहने का अभ्यास पड़ा हुआ है अभी बाप कहते हैं इस देह को छोड़ मेरे समान बनो क्योंकि तुमको मेरा गेस्ट बनना है मेरे पास बापस आना है बाबा कितना प्यार से सोमान से समझा रहे है क्योंकि आत्मा बेसमज हो गई है क्योंकि बाप को भूल गई है बाबा कहते हैं तुम बाप को याद करो तो वो दृष्टी खतम हो जाए महनत है इसमें हम आत्माव की सर्विश कर रहे हैं आत्मा सुनती है अरगान्स द्वारा मैं आत्मा तुमको बाबा का संदेश दे रहा हूँ ऐसा अभ्यास करना है आत्मा ना तो अपने को मेल ना फिमेल कहेगी मेल फिमेल शरीर से नाम पढ़ता है वो तो है ही परमात्मा बाप कहते हैं आत्मा सुनती हो आत्मा कहते हैं हाँ सुनती हूँ तुम अपने बाप को जानते हो वो सभी आत्माव का बाप है जैसे तुम आत्मा हो वैसे ही मैं तुम्हारा बाप हूँ जिसको परमपिता परमात्मा कहा जाता है उनको अपना शरीर नहीं है ब्रह्मा विष्णु संकर को अपना अकार है आत्मा को आत्मा ही कहेंगे यह तुमको अब प्राक्टिस पड़ी है बाव केते हैं प्राक्टिस करनी पड़े कौन से प्राक्टिस करनी पड़े देही अभिमानी हो रहने की आत्मा ये सुनती है और बलती है इन अरगान्स द्वारा बाप बेट आत्मा को समझाते हैं आत्मा बेसमज हो गई है बाप की महिमा गाई हुई है ओह प्रभू तेरी लीला ओह मेरी मत जिस से गती अत्वा सदगती मिलती है सदगती दाता तो एकी ही है मनुश्य गती सदगती के लिए कितना माथा मारते हैं बाप कहते हैं इन सादु संतादी सब की सदगती करने के लिए मुझे आना पड़ता है सब की सदगती करने वाला मैं एक ही हूँ आत्मा उसे बात करता हूँ मैं तुम्हारा बाप हूँ और कोई यह कहना सके बाबा केते हैं वो तो कह देते हैं सर्वियापी तो फिर ऐसे भी कहना सके यह तो खुद बाब कहते हैं मैं आया हूँ तुम बच्चों को तुमने जो भक्ती की है तुम भक्तों को भक्ती का फ़ल देने अभी तुम अनुभवी हो जानते हो कि हम 84 के चक्र में कैसे आते हैं ड्रामा में हर एक बात अपने समय पर होती है यह बाप बच्चे से आत्माँ से बात करते हैं कि तुम भी ऐसे सिखो कि हम आत्मा से बात करते हैं हमरी आत्मा इस मुख से बलती है यह समझना कितना सहज है बाप केते हैं तुम्हारी आत्मा एक शरीछ छोड़ दूसरा लेती है तभी आत्मा ने 84 जनम पूरे किये है अब बाप केते हैं अगर परमात्मा से बाप भी होता तो जीव परमात्मा को हो ना जीव आत्मा क्यों कहते हो यह आत्मा से बात करते हैं मेरे भाई आत्माएं समझती हो कि मैं बाप का संदेश सुनाता हूँ पांच जार वर्स पहले वाला और बाप कहते हैं मुझे याद करो तो बाप कहते हैं सोतो प्रधान से सोतो रोजो तमों में जरूर आना है अब फिर चलो वापस कहां चलना है स्री कृष्णपुरी चल कर क्या बनने चाहते हो महारजा महारणी बनेगे वह अदास दासी ऐसे ऐसे आत्माँ से बात करनी चाहिए उमंग होना चाहिए ऐसे नहीं कि मैं परमात्मा हूँ परमात्मा हमारा पीता है मैं कौन हूँ मैं आत्मा हूँ तो बाबास धारणाओं में कहते ही कल्प के संगम परियोग बल से दुख का चोपड़ा मतलब ही साहब किताब चुक्त करना है नया जमा करना है ज्यान रतनों को धारण कर गुणवान बनना है मैं आत्मा हूँ आत्मा भाई से बात करता हूँ शरी विनासी है मैं अपने भाई आत्मा को संदिश सुना रहा हूँ ऐसी प्राक्टिस करनी है आज बाबा हम बच्चों को बरदान दे रहे है शुब भावना और स्रिष्ट भाव द्वारा सर्व के प्रियवन विजई माला में पिरोने वाले विजई भाव कोई किसी भी भाव से बोले वाद चले लेकिन आप सदा हर एक के प्रती शुब भाव स्रिष्ट भाव धारन करो इसमें विजई बनो तो माला में पिरोने के अधिकारी बन जाएंगे क्योंकि सर्व के प्रिय बनने का साधनी है सम्मन्द संपर्क में हरे के प्रती श्रिष्ट भाव धारन करना ऐसे श्रिष्ट भाव वाला सदा सभी को सुख लेगा यह भी सेवा है तथा शुब भावना मंसा सेवा का स्रिष्ट साधने तो ऐसी सेवा करने वाले विजई माला के मनके बन जाते है आज बावा हम बच्चों को स्लोगान दे रहे हैं कर्म में योग कानुभव करना ही कर्म योगी बनना है तो आज की मुरली को नुसर हम सो मान लेंगे मैं विजई माला का विजई रतनात्मा हूँ मुरली को और गहरी डिती से चिंतन करते हुए निरंतर शिव बाबा की याद में रहना है बाबा जो कह रहे हैं उनकी श्रीमत पर चलना है सर्विशक्तिवान बाबा सदा मेरा साथ है और सदा मेरे साथ ही है मुस्कुराते रहे आगे वड़ते रहे पुरुशार्त करते रहे खुश रहें स्वस्त रहें मस्त रहें